हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ गुलाब जल बनाने का तरीका शेयर करने जा रहे हैं कि गुलाब जल को किस तरह से तैयार किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको ब्यूटी में, खाने में, किसी भी चीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही प्योर और शुद्ध केमिकल फ्री गुलाब जल बन करके तैयार होता है। तो देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर हमने 100 ग्राम गुलाब की पत्तियाँ ले ली हैं। इनको हमने अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है। ये देसी गुलाब की पत्तियाँ हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें से सारी डंडियाँ और ख़राब पत्तियाँ सारी हम अलग करके निकाल देंगे। यहाँ पर हमने एक पतीला ले लिया है, थोड़ा भारी तले का पतीला होना चाहिए। इसमें एक स्टैंड रख देंगे, ये देखिए इस तरह से, और इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। ये आरओ का पानी है, फ़िल्टर किया हुआ। और इसमें गुलाब की पत्तियाँ साइडों में चारों तरफ लगा करके रख देंगे। ये देखिए, ये बहुत ही बढ़िया और एकदम से प्योर गुलाब जल बन करके तैयार होता है फ्रेंड्स। अपने घर के बने हुए गुलाब जल को आप यूज़ करें, बिल्कुल प्योर। बाज़ार से जो गुलाब जल खरीदते हैं उसमें केमिकल्स डले होते हैं, प्रिजर्वेटिव डले होते हैं। तो घर का एकदम शुद्ध और प्योर गुलाब जल बन करके तैयार होगा। इसमें हम बीच में एक बाउल रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा चौड़े मुंह का बर्तन रखेंगे ताकि आप स्टील का बर्तन भी रख सकते हैं, ताकि सारा गुलाब जल उसमें इकट्ठा हो जाए। और इसमें हम एक ढक्कन रखेंगे जो थोड़ा गहराई की तरफ हो, डूंगा हो थोड़ा सा। इसको इस तरह से रखेंगे ताकि जो भी स्टीम बनेगी बर्तन के अंदर, वो सारी स्टीम बर्तन के अंदर इकट्ठी होती रहे, बाउल के अंदर इकट्ठी होती रहे। यहाँ पर हम गैस को ऑन कर देंगे। पाँच मिनट हम मीडियम रखेंगे गैस को। उसके बाद हम स्लो गैस पर इसको बीस मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पतीले में पानी भर के भी इसके ऊपर रख दिया ताकि वेट रहे इसके ऊपर, ताकि स्टीम कहीं से निकले ना और खुशबूदार गुलाब जल बन करके तैयार हो। अब हमारा टाइम 25 मिनट पूरे हो चुके हैं। हम इसको हटा देंगे और 5 मिनट हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो भी स्टीम इकट्ठी हुई हो वो उसमें नीचे इकट्ठी हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको हटा करके देखेंगे। ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल प्योर गुलाब जल बन करके तैयार हुआ है। ये बीच में जो बाउल में आया है, ये आप खाने में या फिर ब्यूटी पैक वगैरह में इसको यूज़ कर सकते हैं। और नीचे पत्तियों के बीच में भी हमारा थोड़ा सा पानी इकट्ठा होता है, उसको हम एक हफ्ते तक फ्रिज में रख करके फेस पैक में यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो हमारा प्योर गुलाब जल बन करके तैयार हुआ है, इसको हम फ्रिज में रख करके छः महीने तक यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये पिंक कलर का गुलाब जल है, इसको आप एक हफ्ते तक यूज़ करें और प्योर गुलाब जल को छः महीने तक फ्रिज में रख करके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा तरीका पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको साथ-साथ मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.